हेलो स्टूडेंट्स, बेटा आज हमारा चैप्टर है admission of a partner और क्वेश्चन नंबर है उसका सिक्सटी क्वेश्चन है आपका। सिक्सटी के दो पार्ट हैं, A part and B part, और आज हम वो दोनों ही कवर कर लेंगे इस वीडियो में। और दूसरा बेटा मैं चाहती हूँ आप लोग पहले मेरी फोर वीडियोस एक बार देख लें, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस ना रूल्स पे बेस हैं। अगर आप एक investment fluctuation रिजर्व वाली जो वीडियो है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व वाली है, जनरल रिजर्व की, ये दो वीडियो अलग अलग हैं, और एक और है जिसमें मैंने सारी चीज़ें profit and loss, general reserve, accumulated profit, इन सब का मैंने बता रखा है कि कैसे ट्रीटमेंट करेंगे, ठीक है। तो आप ये तीन वीडियो अगर देख लेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट हो जाएगा, आप इजीली क्वेश्चंस सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। सिर्फ आपको तीन यहाँ इन क्वेश्चंस को करने से पहले, क्योंकि ये क्वेश्चन सिक्स मार्क्स के आएंगे एग्जाम में, और इससे पहले अगर आपको क्या करना है, सिर्फ थर्टी थर्टी मिनट या ट्वेंटी फोर ऐसे कुछ मिनट की तीन वीडियो हैं, उनमें आपको हंड्रेड परसेंट गारंटीड है कि वो क्लियर हो जाएंगे कंटेंट। अगर वो क्लियर हो जाते हैं आपके तो यहाँ से ये देखना शुरू करोगे तो आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपको ना क्या होगा, रूल्स पता होंगे तो कुछ नहीं, बस फिर फॉर्मेट में आपको लिखना है और इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा सिक्स मार्क्स का, ठीक है। और ये क्वेश्चन सिक्स मार्क्स में भी आएगा, फोर मार्क्स में भी और वन टू मार्क्स में भी, तो टेन टू ट्वेल्व मार्क्स आपको दिलाता है। दूसरा एडमिशन वाला ही चैप्टर अगर आपको आ जाता है तो आपको रिटायरमेंट और डेथ आने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, मतलब एट्टी परसेंट यही कंटेंट होगा, सिर्फ ट्वेंटी परसेंट चेंजेस होंगे, तो वहाँ पर सिर्फ आपको ट्वेंटी परसेंट सीखना है और यहाँ पर आपको एटी परसेंट सीखना है। तो एटी परसेंट को अच्छे से अगर कर लोगे तो ट्वेंटी परसेंट में कुछ टाइम नहीं लगेगा। बट ना आपने ये वाला किया फिर वो वाला भी आपको समझ में नहीं आएगा, रिटायरमेंट ना डेथ आएगा उसकी वजह से, तो आपको बहुत प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। और पार्टनरशिप के चार ही चैप्टर, मतलब आपको कितने मार्क्स दिलाएंगे, थर्टी मार्क्स दिलाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है admission of a partner. अगर जिसको एडमिशन आ गया अच्छे से, वो रिटायरमेंट और डेथ आराम से कर लेगा, ठीक है, ईजीली हो जाएगा उससे। तो अगर सिक्स का ये आता है, सिक्स का वो, तो ट्वेल्व मार्क्स तो आपके यही हो गए, और फोर में और थ्री में मिलेंगे वो अलग मिलेंगे आपको, फोर फोर मार्क्स में मिल गए क्वेश्चंस। तो आप कितने सारे दो चैप्टर्स को अगर अच्छे से करते हैं तो कितने सारे आप मार्क्स ले सकते हैं, ठीक है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं बेटा। और मैं अपनी, अगर मेरी वीडियो, मैं ये नहीं कह रही कि मैं ही परफेक्ट हूँ, लेकिन जो देख रहा है, जिसको मेरा अच्छे से समझ में आ रहा है, मैं डिस्क्रिप्शन में इस बार वीडियोस आगे से क्या करूँगी, आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से वो तीनों वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि वो तीनों ही वीडियो इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। ये मैंने कल ही क्वेश्चन समझाया था तो उसमें मैंने आपको यहीं पर बता दिया था, इसलिए मेरी बुक भी ऐसी हो गई है। अच्छा चलो ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीएथ। और प्लीज़ माई मेरे चैनल को बेटा लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं अभी बहुत न्यू हूँ यहाँ पर, मुझे ना ज़्यादा स्टूडेंट्स जानते हैं अभी, मेरे ही स्कूल वाले स्टूडेंट्स सिर्फ मुझे जानते हैं। उसके बाद मैं चाहती हूँ मैं आपको बहुत अच्छा कंटेंट दूँ, कोई भी, कुछ लोग बस थोड़ी थोड़ी वीडियोस बना रहे हैं, सिर्फ टॉपिक दे रहे हैं। मैं आपको टॉपिक भी और सॉल्यूशन भी दोनों प्रोवाइड कर रही हूँ, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। Thank you so much. यहाँ से हमारा मेन टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा सिक्स मार्क्स का। क्लियर? अब आपको बेस बनना शुरू हो जाएगा और एटी या एटी वन तक हैं ये। वैसे अभी तक सिलेबस में कुछ कट नहीं हुआ है, ठीक है, अभी तक ये इन्फॉर्मेशन नहीं है कि सिलेबस में कुछ कट हुआ है या नहीं, अभी तो कह रहे हैं पूरा ही सिलेबस आएगा, तो इसलिए हमें एक एक क्वेश्चन करना है। कह रहा है Vimal Nirmal are partner sharing profit in the ratio of three to two, following was the positions of their business. ये ये क्रेडिटर्स हैं इसमें, विमल और निर्मल की कैपिटल्स हैं और प्रॉफिट एंड लॉस है। अब देखो पी एंड एल दे रखा है और लाइबिलिटीज़ में क्या दे रखा होगा, क्रेडिट बैलेंस किसका होता है, प्रॉफिट का है, इसका मतलब ये प्रॉफिट दे रखा है और आगे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो प्रॉफिट को हमेशा ओल्ड partner ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। और जब भी प्रॉफिट को वो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे उनकी क्या कैपिटल इंक्रीज़ होगी, और कैपिटल जब इंक्रीज़ होती है तो वो क्रेडिट होती है। यहाँ तक समझ में आ गया। उसके बाद कैश दे रखा है, डेटर्स दे रखे हैं, प्लांट एंड मशीनरी और stock, and this is goodwill, this is old goodwill, this is old goodwill. और ओल्ड गुडविल को ओल्ड partner ओल्ड रेशो में राइट ऑफ करते हैं। अगर वैल्यूड वाली होती तो सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग निकालते, जैसे ये है जो नई लाता है वो वैल्यूड वाली होती है, उसका सेक्रीफाइसिंग या गेनिंग में। वैल्यूड का मतलब है भाई सी के आने के बाद, ठीक है, या न्यू partner के आने के बाद ये वाली गुडविल है, तो ये तो सेक्रीफाइसिंग या गेनिंग में जाएगी। लेकिन ओल्ड गुडविल किसकी है, निर्मल और विमल की है, तो ओल्ड partner ओल्ड रेशो में राइट ऑफ कर लेते हैं। और जब भी एसेट को राइट ऑफ करते हैं तो एसेट हमेशा क्या हो जाती है, क्रेडिट। ख़त्म करना, राइट ऑफ होना होता है ख़त्म करना, ये सारी चीज़ों को राइट ऑफ करना होता है। प्रॉफिट को ख़त्म करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो क्रेडिट हो जाएगा, वो सॉरी डेबिट हो जाएगा। गुडविल हमारी एसेट होती है, उसको राइट ऑफ करेंगे तो क्या करेंगे, उसे क्रेडिट कर देंगे। मतलब लाइबिलिटी को अगर राइट ऑफ करोगे तो नेचर के अपोजिट कर दो, क्रेडिट होता है तो डेबिट और डेबिट होता है जो चीज़ उसे क्रेडिट, ऐसे राइट ऑफ करते हैं, ठीक है। कह रहा है क्या क्या लेके आया, कैपिटल लेके आया है और ट्वेंटी थाउजेंड उसने अप, ये नहीं कह रहा फर्म की गुडविल नहीं कह रहा, कह रहा है existing partner of share of goodwill, अपने हिस्से की गुडविल लेके आया है। न्यू रेशो दे रखा है तो ओल्ड माइनस न्यू करके सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग निकालेंगे और किसमें ज़रूरत होगी इसकी, न्यू गुडविल में। उसके बाद कह रहा है रिवैल्यूएशन भी हमें बनाना है, कह रहा है रिड्यूस हो गया प्लांट, एसेट डिक्रीज तो एसेट का डेबिट बैलेंस होता है, डिक्रीज होगी तो क्रेडिट हो जाएगी और रिवैल्यूएशन डेबिट हो जाएगा। स्टॉक भी डिक्रीज ही हो रहा है तो ये भी क्रेडिट हो जाएगा। जब भी प्रोविज़न, प्रोविज़न मेरी होती है लाइबिलिटी, ठीक है, जब भी लाइबिलिटी क्या होता है क्रिएट करती हूँ मैं तो लाइबिलिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज होती है, तो हमेशा एंट्री क्या हो जाएगी इसकी, revaluation to provision for doubtful debtors. और अगर मैं अकाउंट में ट्रांसफ़र करूँगी, क्योंकि ये लॉस है, प्रोविज़न बनाना मतलब लाइबिलिटी बढ़ जाना, और लाइबिलिटी बढ़ेगी तो मुझे लॉस होगा, और लॉस होगा तो रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड जाएगा, ठीक है। बस ये चीज़ें करनी है। करें क्वेश्चन, ओके।
एक मिनट एक मिनट, कह रहा है Vimal and Nirmal, Vimal and Nirmal are partners, they are sharing profit and losses three is to two. Old ratio is given and new ratio is, new ratio is two is to one is to one. This share is for new partner, new partner, clear. और न्यू partner कौन है हमारा, कौन आया था फॉर्म में, कैलाश, कैलाश, ठीक है, एज ए न्यू partner. यहाँ तक समझ में आया। फिर क्या कह रहा है वो, सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग की ज़रूरत कहाँ पर पड़ेगी हमें प्री गुडविल का ट्रीटमेंट करने के लिए। तो सबसे पहले हम यही कर लेते हैं, सेक-, हम देखेंगे कौन सेक्रीफाइस कर रहा है और कौन गेन कर रहा है, और फॉर्मूला किसका लगाएंगे, सेक्रीफाइसिंग का। फॉर्मूला किसका लगाएंगे, सेक्रीफाइसिंग रेशो का, is equal to old ratio minus new ratio, ठीक है। और ये कहाँ किसके लिए यूज़ होता है, या तो वो कहते हैं do not disturb, नहीं बांटना चाहते जिस भी चीज़ को, या फिर प्रीमियम फॉर गुडविल जो नई लेके आता है उनके लिए हमेशा सेक्रीफाइसिंग रेशो यूज़ होता है। तो हम करेंगे विमल का, देखेंगे क्या कर रहा है वो, सेक्रीफाइस और गेन। तो ओल्ड है three by five minus two by four, ठीक है, ट्वेंटी एल सी एम आ गया फोर, ट्वेल्व माइनस फोर फाइव जा टेन, तो यहाँ पर आ जाएगा टू बाई थर्टी। अगर आपने सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला लगाया है और आपकी डिजिट प्लस वाली आती है तो वो सेक्रीफाइसिंग ही है, इसका मतलब पॉजिटिव है तो सेक्रीफाइसिंग ही है, ठीक है। और अगर नेगेटिव आ जाती तो वो गेन कर जाता। उसके बाद हमें निर्मल, निर्मल देखेंगे आप तो ओल्ड है two is to five minus new है one is to four, L C M is twenty four, four eight minus five three by twenty four, positive digit है तो ये भी सेक्रीफाइस। अच्छा एक बात और, हमें यहाँ से एंट्री तो पता चल गई क्या कि वो लेके आएगा प्रीमियम, तो करेंगे cash to premium for goodwill, और premium for goodwill to Vimal to Nirmal, और कौन से रेशो में three two is to three sacrificing ratio में उसे बांट लेंगे, ठीक है। यहाँ से एंट्री हमें पता लग गई। लेकिन अब जैसे ज-, हमने ये पहले कैलकुलेट कर लो, अब हम ऐसे ही क्वेश्चन करेंगे जैसे क्वेश्चन गिवन है बुक में, ठीक है। इससे आपको क्या होता है, ईजी पड़ जाता है, क्लियर। सबसे पहले कह रहा है revaluation, you have to prepare revaluation account. तो नेक्स्ट पेज पे हमने यहाँ पर एक तरह से सोच लो वर्किंग नोट है, चलो मैं, अ, पेजेस ले लेती हूँ, उस पर कराती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे सारा। हम सबसे पहले बनाएंगे revaluation account. Revaluation account, revaluation क्योंकि किसी पर्टिकुलर डेट पे नहीं बनता इसलिए इसमें हम डेट नहीं निकलते। फिर है हमारा second is partners capital अकाउंट, partner की कैपिटल का अकाउंट बनाना है। कितने partner है उतने ही कॉलम्स होंगे, ठीक है। तीन partner हैं, ये ओल्ड है, फिर कौन, विमल एंड निर्मल, और नया आया कैलाश। सेम इधर ही Vimal, Nirmal and Kailash. Clear. Partners capital भी क्योंकि पूरे साल आता जाता रहता है इसलिए ये भी कोई डेट नहीं होती पर्टिकुलर। तो इसका कैसे बनता है फॉर्मेट? बेटा फॉर्मेट के भी आपको हाफ मार्क्स हाफ मार्क्स मिलते हैं, तो इसलिए फॉर्मेट को ज़रूर याद रखना। पर्टिकुलर, और आपको एक और तरीका बताऊं फॉर्मेट याद करने का, पर्टिकुलर अगर रफ में भी क्वेश्चन कर रहे हो ना आप लोग, मैं चाहूँ तो ऐसे ही गंदा गंदा सा बस यूं ही इतना फॉर्मेट वॉर्मेट पे ध्यान ना दे के मैं आपको समझा सकती हूँ। अरे तुमसे बात करने के चक्कर में ना गलत हो गया। अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट, उसके बाद ये कह रहा है इसका, इस बात को कंप्लीट करेंगे अभी, विमल, निर्मल और कैलाश, पर्टिकुलर, विमल, निर्मल और कैलाश। सारा दिख रही है ना स्क्रीन पे, हाँ ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब हमें न्यू बैलेंस शीट बनानी होगी। इसका एक बहुत अच्छा सा लॉजिक बताऊंगी कैसे आप गलत नहीं करेंगे। As on dash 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 जितना दे रखा है, 2018 दे रखा है तो अब 19 की बन जाएगी नई वाली बैलेंस शीट। उसके बाद इधर हमारी लाइबिलिटीज़ आती हैं, लाइबिलिटीज़ का क्रेडिट बैलेंस होता है, ठीक है, और इधर हमारी एसेट्स आती हैं, एसेट्स का डेबिट बैलेंस होता है, ठीक है। अब ये मत सोचना मैम इधर की तरफ तो हमेशा डेबिट, मैं कह रही हूँ इधर हमेशा बैलेंस शीट में लाइबिलिटीज़ आती हैं जिनका क्रेडिट बैलेंस होता है, ठीक है। इधर हमेशा एसेट आती हैं बैलेंस शीट में जिनका कौन सा नेचर होता है, डेबिट नेचर की होती हैं, ठीक है। अमाउंट और अमाउंट, मैं कह रही हूँ फॉर्मेट तब ज़्यादा अच्छे से लर्न होता है जब आप रफ में भी, जब भी आप प्रैक्टिस करें फॉर्मेट ज़रूर प्रॉपर बनाएं। तो आपको चुटकियों में अगर आपने 20 क्वेश्चंस या 30 क्वेश्चंस भी किए, सोचो आप पूरे साल क्वेश्चन करोगे और स्टार्टिंग में ही आप विद फॉर्मेट कर रहे हो, आपको हैबिट ही ऐसी हो जाएगी आप फॉर्मेट ही बनाओगे। और जब आप रफ में भी फॉर्मेट बनाओगे तो आप फाइनल में भी भूलोगे नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। उसके बाद क्या क्या कह रहा है, सबसे पहले देखो रिवैल्यूएशन में तो ये एक तरह से पी एंड एल अकाउंट होता है। कौन सा अकाउंट होता है, प्रॉफिट एंड लॉस। और लॉस ऑलवेज डेबिट, रूल पता है ना आपको, debit all expenses and losses and credit all incomes and gain. यहाँ पर अगर इनकम होगी या गेन होगा, और इनकम और गेन कैसे हो सकता है? एसेट बढ़ेगी तो फ़ायदा हो जाएगा, इनकम हो जाएगी तो इधर आ जाएगी। लाइबिलिटी कम होगी तो हमें फ़ायदा हो जाएगा, भाई पहले हमें दस देने थे किसी क्रेडिटर को, अब फाइव ही देने हैं तो फ़ायदा हो जाएगा, तो फ़ायदा इधर या प्रॉफिट इधर। लॉस, एसेट की वैल्यू कम हो जाएगी तो हमें लॉस हो जाएगा, या हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी तो हमें लॉस हो जाएगा, वो इधर आएगा। ठीक है, फिर कैपिटल का कौन सा नेचर होता है? क्रेडिट। बढ़ेगी, बढ़ेगी और या इंक्रीज होगी तो इधर, और डिक्रीज, डिक्रीज या घटेगी तो इधर। ठीक है, क्योंकि कैपिटल का कौन सा नेचर होता है? क्रेडिट। तो बढ़ेगी तो इधर और घटेगी तो इधर। और balance sheet, totally balance sheet, capital का तो सिर्फ बैलेंस बैलेंस आएगा, सारी बैलेंस शीट इस पे डिपेंड करती है हमारे रिवैल्यूएशन पे। इसका मतलब ये वाली बैलेंस शीट में हमें बताना है कोई एसेट थी, अगर वो इंक्रीज हो गई तो यहाँ देख, यहाँ लिखी होगी इंक्रीज होगी तो उसे ऐड कर देंगे, और डिक्रीज हो गई तो उसे माइनस कर देंगे। कोई यहाँ पर लाइबिलिटीज़ होंगी, इंक्रीज हो गई तो उसे क्या कर देंगे प्लस, और डिक्रीज हो गई मेरी लाइबिलिटी तो माइनस। तो रिवैल्यूएशन के बेस पे ही बैलेंस शीट आप लोगों की बनती है। इस क्वेश्चन में जितना टाइम लग रहा है ठीक है, उसके बाद अपना मैं सिर्फ इसलिए बता देती हूँ बेटा, कोई नया बच्चा देखता है तो उसे सारी चीज़ें नहीं पता होती, क्या पता वो डायरेक्ट क्वेश्चन सिक्सटी ही देखे, ठीक है, तो उसे पता होनी चाहिए ये चीज़ें। अब देखो क्या क्या कह रहा था, रिवैल्यूएशन में सिर्फ इंक्रीज और डिक्रीज की बात होगी। अब क्या क्या इंक्रीज हो रहा था देखो, कह रहा था मशीनरी, और टू का मतलब होता है तक, पहले जितनी थी अब थर्टी फाइव तक हो गई, तो पहले कितनी थी मशीनरी फिफ्टी थाउजेंड की, अब कितनी रह गई थर्टी फाइव थाउजेंड, डिक्रीज हो गई, इसका मतलब कितने थाउजेंड से, फिफ्टीन थाउजेंड से। और जब भी मशीनरी या प्लांट या एसेट डिक्रीज होती है हमें लॉस होता है, और लॉस होगा तो डेबिट साइड आ जाएगा रिवैल्यूएशन के। ठीक है, जर्नल एंट्री की तरह भी सोच सकते हो। मशीनरी का कौन सा नेचर होता है, डेबिट नेचर की होती है, डिक्रीज होगी तो क्या होगी वो क्रेडिट होगी, और रिवैल्यूएशन डेबिट हो जाएगा। तो जब हम रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे तो उसके डेबिट साइड ट्रांसफ़र कर देंगे। देखो अगर मैं इसी की बात करूं तो इसकी जर्नल एंट्री क्या होनी चाहिए, मशीनरी डिक्रीज हो रही है तो हम करेंगे revaluation account debit, account debit to machinery, plant and machinery है वो, बस मैं ऐसे ही समझा रही हूँ आपको। मशीनरी क्योंकि डिक्रीज हो गई और नेचर डेबिट होता है, बढ़ेगी तो डेबिट और कम होगी तो क्रेडिट। कितने की थी, फिफ्टी की, अब कितनी रह गई थर्टी फाइव की, तो फिफ्टीन की डिक्रीज। हमें सिर्फ इनका डिफरेंस देखना होता है, कितनी हो गई वो कोई मतलब नहीं है, वो किस में मैटर करता है बैलेंस शीट में। लेकिन रिवैल्यूएशन में कितनी बढ़ी कितनी कम हुई, एग्जैक्ट में कितनी है वो बैलेंस शीट में मैटर करता है। ठीक है, यहाँ तक आ गया। अब देखो अगर मैं रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाने लग जाऊं तो रिवैल्यूएशन क्या हो रहा है, हमने लेजर पढ़ा इलेवंथ में, रिवैल्यूएशन क्या हो रहा है, डेबिट किसकी वजह से, टू मशीनरी, ऐसे याद रख लो या तो। और वैसे भी मशीनरी कम हुई है तो मुझे लॉस हो रहा है, लॉस ऑलवेज डेबिट, तो इधर की तरफ आ जाएगा, कैसे भी आप याद रख लो। ठीक है, तो क्या हुआ है, मशीनरी डिक्रीज हो रही है तो यहाँ पर आ जाएगा। जल्दी से स्पीडली करेंगे अब question, to plant and machinery कितने की डिक्रीज हुई है? फिफ्टीन थाउजेंड की। क्लियर? उसके बाद क्या कह रहा है? कह रहा है स्टॉक भी डिक्रीज हुआ है टेन परसेंट से। टू स्टॉक कितने से डिक्रीज हो गया है बेटा ये हमारा? टेन परसेंट से। इसका मतलब फोर थाउजेंड से टेन, फोर्टी परसेंट का टेन परसेंट करोगे आप, फोर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट करोगे तो कितने से डिक्रीज हो गया है बेटा हमारा? फिफ्टीन थाउजेंड से, नहीं सॉरी फोर थाउजेंड से। ठीक है, उसके बाद कह रहा है प्रोविज़न, जब भी प्रोविज़न क्रिएट करेंगे या तो लाइबिलिटी बढ़ेगी, हमारा लॉस हो जाएगा, या फिर हमेशा जब भी बढ़ेगा ना वो इधर की तरफ ही आएगा, ऐसे याद रख लेना। प्रोविज़न फॉर डाउटफुल डेटर्स कितने थाउजेंड? वन थाउजेंड। एक मिनट, स्टॉक चार का था, ठीक है, क्लियर। इधर की कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं आई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारे को क्या हुआ? ट्वेंटी थाउजेंड बैलेंसिंग फिगर्स, क्योंकि लॉस ज़्यादा आ रहे हैं इसलिए लॉस का बैलेंस आएगा। यहाँ पर लिख देंगे बाय लॉस ट्रांसफ़र टू किस किस की कैपिटल है? विमल, विमल्स कैपिटल अकाउंट और Nirmal's capital account, Nirmal's capital account. मतलब इस लॉस को अब हमें उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है ट्वेंटी थाउजेंड। हमेशा रिवैल्यूएशन का क्या होगा? ओल्ड partner ओल्ड, क्योंकि नए के आने से पहले ही हम रीवैल्यू कर रहे हैं एसेट की। हम कह रहे हैं भाई रीवैल्यू कर लेते हैं, जो जो अपना वो बांट लेते हैं, लॉस है तो भी और प्रॉफिट है तो भी, तो नई का कोई बात नहीं है, इसलिए ओल्ड रेशो में होता है हमेशा ये। ट्वेंटी थाउजेंड का कितना है old ratio? Three to five, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ और एट थाउजेंड रुपीज़। क्योंकि लॉस हुआ है इसलिए पार्टनर्स की कैपिटल कम होगी, और जब देखो घटेगी या कम होगी तो किधर आएगी? इधर। तो to revaluation account, revaluation account कितना? Twelve thousand and eight thousand. Kailash को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि रिवैल्यूएशन तो पुरानों की वजह से बन रहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्या कह रहा है? हमेशा सबसे पहले रिवैल्यूएशन अगर ट्रांसफर कर दिया, सबसे पहले लिख दो यहाँ पर बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये हमेशा बैलेंस शीट में जो गिवन होता है ये होता है बैलेंस ब्रॉट डाउन, जो ये बैलेंस शीट में गिवन होता है, ये वाला कैपिटल दे रखा है ना यहाँ पर, इधर दे रखी है जो ये होता है बैलेंस ब्रॉट डाउन, सबसे ऊपर यही लिखो। कितना आएगा हमारा? Sixty thousand and thirty two thousand. Kailash आया, कुछ लेके आया है, क्या लेके आया है? कैपिटल, तो बाय बैंक, क्योंकि इसकी एंट्री होती है बैंक या cash account debit to capital, तो कैपिटल क्या हो रही है उसकी? इंक्रीज हो रही है, लेकिन किसकी वजह से? बैंक की वजह से। कितना? कैश भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, फोर्टी थाउजेंड। और क्या लेके आया था वो? प्रीमियम फॉर गुडविल। तो देखो ध्यान से, जो जो वो लेके आया हम उसकी एंट्रियाँ जब करते हैं तो क्या करते हैं, क्या लेके आया है वो? कैश या बैंक अकाउंट डेबिट debit to capital लेके आया एक तो वो कैपिटल अकाउंट और to premium for goodwill, premium for goodwill, ठीक है। कितने की कैपिटल लेके आया है? फोर्टी थाउजेंड की। प्रीमियम फॉर गुडविल कितने की लेके आया है? ट्वेंटी थाउजेंड की। और दोनों टोटल कितना लेके आया? सिक्सटी थाउजेंड। और प्रीमियम को तो कहाँ पर ट्रांसफ़र करते हैं? उनकी कैपिटल्स में ट्रांसफ़र करते हैं। और इसका ट्रीटमेंट हमेशा सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग में होता है, नए वाले का, सेक्रीफाइसिंग एंड गेनिंग, ठीक है। हमेशा याद रखना, नई गुडविल सेक्रीफाइसिंग या गेनिंग। पुरानी कोई भी चीज़ कुछ भी नहीं दे रखा तो ओल्ड partner ओल्ड रेशो में बांट लेंगे बैलेंस शीट की सातों चीज़ों को, तीन लाइबिलिटी, चार लाइबिलिटी वाली और तीन किधर एसेट वाली। वो तो मेरी वीडियो देख लेना बेटा। फिर यहाँ पर आ जाएगा आपका प्रीमियम फॉर गुडविल को ट्रांसफ़र कर लेंगे, कैपिटल बढ़ा देंगे, कैपिटल अकाउंट डेबिट कितना ट्वेंटी थाउजेंड को, टू कौन है विमल्स कैपिटल, दोनों कौन है सबसे पहले कौन था विमल है ना, हाँ विमल्स कैपिटल अकाउंट और टू निर्मल। बीस हज़ार को कौन से रेशो में, सेक्रीफाइसिंग में, तो यहाँ पर आ जाएगा eight thousand and twelve thousand. Twenty thousand को two is to three ratio में बांटना है, क्योंकि कौन से रेशो में, सेक्रीफाइसिंग में। इसका ट्रीटमेंट हमेशा सेक्रीफाइसिंग रेशो में होता है। अगर विड्रॉ करता है तो रिवर्स एंट्री भी हो जाती है, लेकिन नहीं कर रहे। तो अब देखो यहाँ पर इनकी कैपिटल बढ़ गई है, इंक्रीज हो रही है कितने थाउजेंड से, ट्वेंटी से, एक की एट, एक की ट्वेल्व। तो यहाँ पर क्या आता है सेकंड नंबर पे हमेशा बाय प्रीमियम फॉर गुडविल कितना, eight thousand and twelve thousand. यहाँ तक समझ में आ गया क्वेश्चन। उसके बाद कुछ नहीं बचा, अब पहुँच जाओ सीधा ये एंट्रियाँ करने के बाद रिवैल्यूएशन, बैलेंस ब्रॉट डाउन और क्या लेके आया और प्रीमियम, ये जैसे ही करोगे उसके बाद पहुँच जाओ डायरेक्ट बैलेंस शीट में कि क्या क्या गिवन है, बचा हुआ क्या क्या है। अब तुम देखोगे भाई यहाँ पर होने तो चाहिए थे जनरल रिजर्व, वर्कमैन, ये सारे होने चाहिए थे, लेकिन सिर्फ क्या दे रखा है इधर की तरफ पी एंड एल, और ये क्या होता है प्रॉफिट, और प्रॉफिट की वजह से कैपिटल इंक्रीज होती हैं। वरना एक और तरीका है जो इधर वाला है सारा कैपिटल को बढ़ा देता है और जो इधर वाला वो कैपिटल्स को कम कर देता है। एसेट की साइड में जो तीन चीज़ें होती हैं कौन कौन सी, गुडविल, एडवर्टीजमेंट और पी एंड एल, इनकी वजह से कैपिटल कम होती हैं और इनकी वजह से कैपिटल इंक्रीज होती हैं। रीज़न आप मेरी वीडियो में देख सकते हैं, ठीक है, जिसमें मैंने P and L, general reserve, workman compensation reserve, इन सब का ट्रीटमेंट बता रखा है। ओके, अब देखो क्या क्या है, प्रॉफिट दे रखा है तो बाय प्रॉफिट की वजह से कैपिटल बढ़ेंगी, पी एंड एल अकाउंट कितने थाउजेंड का, ट्वेंटी थाउजेंड का। ट्वेंटी थाउजेंड को अगर हम ओल्ड रेशो में बांटते हैं, हमेशा जो बैलेंस शीट में जो चीज़ें गिवन है ना वो हमेशा ओल्ड रेशो में ही बटेंगी।
बारह हज़ार आ जाएगा और आठ हज़ार, तो ट्वेल्व थाउजेंड एंड एट। कुछ नहीं कह रहा, हमेशा ओल्ड partner ओल्ड रेशो में। और एक गुडविल गिवन है आपको एसेट साइड, तो उस गुडविल को राइट ऑफ करेंगे partner, उसका नाम हमेशा गुडविल ही आता है, उसका प्रीमियम नहीं है, वो पूरी गुडविल है फर्म की। कितने थाउजेंड की गुडविल है? टेन थाउजेंड। टेन थाउजेंड को ओल्ड partner ओल्ड में बांटेंगे, टेन थाउजेंड को ओल्ड रेशो है three is to five, six thousand and four thousand. बस अब बैलेंस शीट में भी कुछ नहीं बचा है, देखो बस गुडविल दे रखी थी एसेट साइड और प्रॉफिट और लॉस लाइबिलिटी साइड, कुछ नहीं बचा। बैलेंसिंग फिगर से हम बैलेंस कैरी डाउन निकाल लेंगे, ठीक है। टू बैलेंस कैरी डाउन कितना हो जाएगा ये बीस, एक मिनट, ये देखो ये आ जाएगा बेटा आपका सिक्सटी और ट्वेंटी एट्टी थाउजेंड, ठीक है। ये हो गया बत्तीस और बीस fifty two thousand plus forty तो फोर्टी ही रहेगा हमेशा, ये तो यही कैरी डाउन जितना लाया वही कैरी डाउन होगा। तो यहाँ इसका तो कैरी डाउन आ गया फोर्टी थाउजेंड। अब देखो फिफ्टी टू हैं, इधर के ट्वेल्व हैं, माइनस कर दोगे ट्वेल्व तो आपका कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेल्व करोगे आप फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। ऐसे एट्टी हैं और इधर एटीन है, तो यहाँ से माइनस करोगे तो सिक्सटी टू थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। तो ये बैलेंसिंग फिगर, बस कैपिटल्स का तो ये वाला बैलेंस इधर ट्रांसफ़र होता है, और रिवैल्यूएशन में जो चेंजेस आए विद चेंजेस एसेट में, तो बैलेंस शीट का सबसे मेन इंपैक्ट किसका पड़ा, इस रिवैल्यूएशन से। जो जो चेंजेस आए गए वो, मतलब मान लो हमारी प्लांट एंड मशीनरी कम हो गई थी तो कम करके लिखनी है, स्टॉक भी कम हो गया तो कम करके लिखना है, पी एंड एल मतलब इस प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेटर्स की वजह से डेटर कम हो गए तो कम करके लिख देना है, और यहाँ इधर कुछ भी नहीं था तो छोड़ देना है। बस इन तीन, मतलब जब भी मैं एसेट ट्रांसफ़र करूँगी इन चीज़ों पे, तीनों चीज़ों पे फ़र्क पड़ेगा। अब सबसे पहले आ गई बात ही किसकी, अब देखो मैं तुम्हें बैलेंस शीट दिखा देती हूँ। एक हम्म, हम्म, देखो कैश है, कैश पे फ़र्क पड़ा था, क्या पड़ा था, फोर्टीन का तो ये है ही, प्लस फोर्टी वो लेके आया था कैपिटल के, प्लस ट्वेंटी वो किसके लेके आया था बेटा, हमारे गुडविल के। तो यहाँ पर टोटल कैपिटल कैश कितना हो गया, seventy four thousand. Okay, debtors, हाँ डेटर्स हैं हमारे एटीन के, और हमने प्रोविज़न मतलब हमें कुछ ऐसे डेटर थे जिन पे डाउट है जो पैसा नहीं देंगे वन थाउजेंड के, तो इसका मतलब अब अच्छे डेटर हमारे सिर्फ सेवनटीन थाउजेंड के हैं। प्लांट एंड मशीनरी, हाँ कम हुई थी, प्लांट एंड मशीनरी कितने से कम हुई थी बेटा, फिफ्टी थाउजेंड तो ये है, और हमारी कम हुई थी प्लांट एंड मशीनरी अब सिर्फ थर्टी फाइव तक रहनी थी तो फिफ्टी थाउजेंड से कोई मतलब नहीं है अब, क्योंकि वो कह रहा है खुद ही पंद्रह तक ही रखनी है तो पंद्रह, वो थर्टी फाइव तक रखनी है तो थर्टी फाइव तक रखेंगे। उसके बाद है देन स्टॉक, यस स्टॉक में भी कुछ हुआ था, चालीस हज़ार का स्टॉक था और टेन परसेंट वो डिक्रीज़ हो गया था, तो चालीस का चार परसेंट फोर थाउजेंड, अब स्टॉक सिर्फ थर्टी सिक्स थाउजेंड का ही रह जाएगा। उसके बाद कोई चेंजेस नहीं हुआ। ये गुडविल तो क्योंकि राइट ऑफ कर ली थी पुराने पार्टनर्स की, पुराने पार्टनर ही ले गए, जिस चीज़ को राइट ऑफ कर लेंगे वो इसमें कभी नहीं आता, ठीक है। अगर बैलेंसिंग फिगर से आपका बैलेंस शीट इक्वल आता है दोनों साइड, इसका मतलब आपने गलती नहीं की। क्रेडिटर, क्रेडिटर में कुछ हुआ था क्या, एडजस्टमेंट थी क्रेडिटर की कोई? कैसे पता लगेगा, रिवैल्यूएशन पे पहुंच जाओ, क्रेडिटर के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है, इसका मतलब ऐसे ही रहेंगे ट्वेंटी थाउजेंड। और कैपिटल्स हमेशा नई वाली आएंगी, कैपिटल कौन सी वाली, क्योंकि अब तीन पार्टनर हो गए तो नया बैलेंस कौन सा हो गया, ये sixty two thousand, forty thousand and forty thousand, ठीक है, ये कैपिटल हो गई। और उसके बाद पी एंड एल क्योंकि राइट ऑफ हो गया तो जो भी चीज़ राइट ऑफ हो गई उसको बैलेंस शीट में नहीं लाते। अगर वो कहता राइट ऑफ नहीं करना चाहते, do not want to disturb, अगर वो कहता तो यहाँ आता, लेकिन अगर नहीं कह रहा राइट ऑफ कर चुके यहाँ पर हम, तो नहीं आएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा ये, छः चार दस चौदह, fourteen, one lakh forty two thousand, ठीक है, one lakh forty two thousand. तो यहाँ पर हमारा टोटल आ गया है वन लैख सिक्सटी, देखो ये तो one one lakh sixty two thousand आ गया, तो यही आ रहा है आपकी बैलेंस शीट। और इसको करेंगे तो हम छः ग्यारह अठारह बाईस दो सात नौ दस तेरह सोलह, ठीक है, one lakh sixty two thousand आ गया बेटा समझ में आप लोगों को। इजी था क्वेश्चन, थोड़ा टाइम इसलिए लिया है क्योंकि इलेवेंथ का आपका बेस बहुत अच्छा नहीं होगा, मुझे पता है, इसलिए मैं ट्वेल्थ का एक एक चीज़ को डीपली बता रही हूँ कि अगर एडमिशन अच्छे से आ गया आपको तो आपको रिटायरमेंट और डेथ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, डीपली समझना है सिर्फ, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया, इधर कैश आएगा, प्रीमियम फॉर गुडविल, हाँ बस एक इसका ट्रीटमेंट है ना वो सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग में होता है, वरना सारी चीज़ें ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो में ले जाते हैं। अगर वो कहेगा do not want to disturb, इसके साथ उसका भी ट्रीटमेंट सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग में हो जाएगा, वरना सारी की सारी चीज़ें जो।